नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज YouTube पे वीडियो डाल रहा हूँ मैं, काफ़ी टाइम हो गया YouTube पे वीडियो डाले हुए, लेकिन अब मैं ये YouTube पे रेगुलर रहूँगा क्योंकि पीछे से कुछ क्लासेस वगैरह भी स्टार्ट कर दी थी astrology की, तो जिस वजह से काफ़ी बिजी हो गया था, लेकिन अब मैं YouTube पे रेगुलर रहूँगा। तो आज मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ, अब जो एक सीरीज पढ़ाऊंगा मैं आपको दशाफल अध्याय, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि दशा में फल कैसे मिलते हैं और कैसे दशा को स्टडी करना चाहिए, उसके फलों को कैसे मालूम करना चाहिए, उस वो बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर एक होता है जो मैं आपको उस सीरीज में शुरू करूंगा, एक एक करके उसके बारे में बताता जाऊंगा दशा फलों के बारे में। तो ज्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए मैं शुरू करता हूँ दशा फल अध्याय। जैसे कि आप जानते हैं नाम से कि हर ग्रह की अपनी अपनी दशा होती है जिसमें वो ग्रह अपना फल देता है। तो वो जो दशाएं होती हैं ग्रह की, वो उनके फल कब कब मिलते हैं, कैसे फल मिलते हैं, ये जानना भी बहुत जरूरी होता है। तो उसके बारे में एक बार ऋषि पाराशर से एक मुनि ने पूछा कि साहब ये बताइए कि दशाओं के बारे में, कि दशाओं के भेद तो आपने मुझे बहुत बता दिए, इनके फलों की प्रकृति के बारे में बताइए कि ये फल कैसे देती हैं। तो वो उनका एक क्वेश्चन था कि श्रुताश्च बहुधा भेदा दशानाम च मया मुने फलम च कीदृशम तासाम कृपया ने तदुचिताम। यानी कि मुझे आपने दशाओं के भेद के बारे में तो काफी बताया, लेकिन अब बताइए कि वो वहां से फल कैसे मिलते हैं। तो पाराशर जी ने कहा, जो ऋषि पाराशर हैं जिन्होंने ये शास्त्र लिखा, बृहद पाराशर होरा शास्त्र, उन्होंने कहा कि साधारणम विशिष्टश्च दशानाम द्विध फलम, साधारण विशिष्टश्च दशानाम द्विध फलम, यानी कि साधारण और विशिष्ट, साधारण और विशिष्ट यानी साधारण और विशेष, दशानाम द्विध फलम यानी दशा में दो तरह के फल मिलते हैं, एक साधारण फल मिलते हैं, एक विशिष्ट फल मिलते हैं। ग्रहणाम च स्वभावेन स्थान स्थिति वशेन च, और ग्रह जो फल देता है वो किसके हिसाब से देता है? ग्रह अपने स्वभाव के अनुसार फल देता है और अपनी स्थान और स्थिति के अनुसार फल देता है, जहां बैठा है, जहां देख रहा है, जिनका स्वामी है, उसके हिसाब से वो फल देता है। तो उन्होंने यही बताया कि दो तरह के फल दशा के अंदर मिलते हैं, एक ग्रह के अपने फल होते हैं, जैसे जैसे बृहस्पति की दशा आएगी तो पुत्र मिल प्राप्त हो सकता है, धन प्राप्त हो सकता है, ज्ञान प्राप्त हो सकता है, जो भी बृहस्पति के स्वतंत्र कारकत्व हैं उनके फल तो मिलेंगे ही मिलेंगे। दूसरे फल विशिष्ट फल होते हैं, जो फल ग्रह के स्थान और स्थिति के अनुसार होता है कि ग्रह कहाँ बैठा है, कहाँ देख रहा है, किस भाव का स्वामी है, कालपुरुष की कुंडली में किस भाव का स्वामी है, इन सब चीजों पर डिपेंड करता है। इस तरीके से हमें दो प्रकार के फल दशा में मिलते हैं। उसके बाद ऋषि पाराशर बताते हैं ग्रह वीर्यानुसारेण फलम ज्ञेयम दशासु च।
वो कहते हैं जो ग्रहों के जो फल मिलते हैं, दशा के जो फल मिलते हैं, वो ग्रह वीर्यानुसरण, मतलब इसका मतलब है कि ग्रह के बल के अनुसार, अगर ग्रह बली होगा तो फल अच्छे मिलेंगे, ग्रह कमजोर होगा तो फलों में कमी आएगी, फलों में हानि होगी। तो वो यही कहते हैं कि ग्रह के जो फल होते हैं वो ग्रह के बल के अनुसार मिलते हैं दशा के अंदर। आद्य दृष्ट कानगे खेटे दशा आरंभे फल वदेत, ये क्या बोलते हैं? इसमें वो बोलते हैं कि जो ग्रह प्रथम दृष्टिकोण में होते हैं, प्रथम दृष्टिकोण आप जानते हैं कि तीन तरह के दृष्टिकोण होते हैं, जीरो से दस डिग्री, दस से बीस डिग्री, बीस से तीस डिग्री, तीन दृष्टिकोण होते हैं। तो जो ग्रह जीरो से दस डिग्री के बीच में है उनकी दशा अगर हो तो उनके फल दशा के आरंभ में मिलते हैं। ये उन्होंने बताया ऋषि पाराशर ने कि आद्य द्रेष्ट काणगे खेटे दशा आरंभे फल वदेत, यानी जो प्रथम दृष्टिकोण में हो, ग्रह स्थित हो, उसका दशा आरंभ में फल मिलता है। दशा मध्य फलम वाच्यम मध्य देशकाने खगे, जो ग्रह मध्य देशकान में हो यानी दस डिग्री से बीस डिग्री के बीच में हो, उसका फल दशा के मध्य में मिलता है। अंते फले तृतीयस्थ व्यस्तम खेटे च वक्रगे, इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ कि जो ग्रह तीसरे देशकान में हो यानी बीस से तीस डिग्री के बीच में हो, उसका फल दशा के अंत में मिलता है। तो ऋषि पाराशर ने इस श्लोक में दो ही बातें कही हैं। एक तो ये कि ग्रहों के फल जो होते हैं, दशा के फल जो होते हैं, वो ग्रहों के बल के ऊपर डिपेंड करता है कि ग्रह बली है या नहीं है। ग्रह बली कैसे होता है ये आप लोग जानते होंगे, नहीं तो फिर भी बता देता हूँ कि केंद्र त्रिकोण में बैठा हो, लाभ भाव में बैठा हो, शुभ ग्रहों से ग्रस्त हो, शुभ ग्रहों से युक्त हो, तो ग्रह बली हो जाता है। तो ग्रह बली होगा तो उसी हिसाब से फल भी बढ़ जाएंगे। और ये कहा, दूसरा उन्होंने ये कहा कि अगर जीरो से दस डिग्री के बीच में ग्रह है तो प्रथम देशकोण यानी प्रथम देशकान में है तो दशा के आरंभ में, दस से बीस डिग्री के बीच में ग्रह है तो दशा के मध्य में, और बीस से तीस डिग्री के बीच में ग्रह है तो दशा के अंत में फल मिलेंगे। फिर उसके बाद उन्होंने कहा अंते फलम तृतीयस्थे व्यस्तम खेटे चे वक्रगे, ये क्या मतलब हुआ इसका? इसका मतलब ये हुआ जो वक्री ग्रह होते हैं, वक्री ग्रह कौन से हैं हमारे? राहु और केतु। वक्री ग्रह के फलों को विपरीत समझना चाहिए। अगर वक्री ग्रह हमारे जीरो से दस डिग्री के बीच में है, प्रथम देशकाल में है, तो दशा के अंत में फल मिलेगा। बीस से तीस के बीच में है तो दशा के प्रारंभ में फल मिलेगा। यानी जो सीक्वेंस वैसे मिलता है, जब ग्रह वक्री होगा तो उसमें वो सीक्वेंस उलट हो जाएगा, उस सीक्वेंस में फिर ये एकदम उलट सीक्वेंस हो जाना है। यानी दशा के, यानी द्रेष्काण के अंत में जो द्रेश, अंतिम द्रेष्काण है, जो थर्ड द्रेष्काण है, उसके प्रारंभ में फल मिलेंगे, जो सेकंड द्रेष्काण है मध्यम फल मिलेंगे, जो फर्स्ट द्रेष्काण में ग्रह हैं उनके फल आखिर में मिलेंगे, अंत में मिलेंगे। तो ये एक इंपॉर्टेंट श्लोक उन्होंने बताया जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है याद रखने के लिए। उसके बाद वो कहते हैं कि हमने ये कहा ग्रह वीर्यानुसारेण, यानी ग्रह अपने बल के अनुसार। अब ऋषि पाराशर यही बताते हैं, क्योंकि आदमी जैसे जैसे भगवान कृष्ण ने गीता के अंदर बताया है, अर्जुन के सवाल होते हैं बार बार भगवान कृष्ण गीता में कुछ ना कुछ आंसर देते रहते हैं, बताते रहते हैं कि अब ऐसा होगा ऐसा होगा। ऐसे ही जब इस श्लोक के अंदर उन्होंने बताया कि ग्रह अपने बल के अनुसार फल देते हैं, तो इंसान के दिमाग में ये फल बात आना जरूरी हो जाता है कि फल तो देते हैं लेकिन ग्रह बली कैसे होगा, किसको ग्रह बलि माने, कौन सा ग्रह बलि माने, तो उसके बारे में उन्होंने बताया है ये वाला। दशा आरंभे दशा दशा आरंभे दशा दिशे लगन गे शुभ द्रगयुते स्वोच्चे स्वभे स्वमैत्रे वा शुभम तस्य दशाफलम षष्ठा अष्टमय व्यवस्थे च निशा स्थित वस्ते अशुभ तत्फलम चाउत ब्रुवे सप्त दशाफलम। यानी दशा आरंभे दशाधीशे लगन गए शुभ द्रव्युते। वो कहता है कि दशाधीश यानी दशा स्वामी लगन गए, लगन में संस्थित हो, लगन में उपस्थित हो, लगन में हो, शुभ द्रव्युते यानी शुभ ग्रहों से दृष्ट हो। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। शुभ ग्रहों से दृष्ट का क्या मतलब हुआ? शुभ ग्रहों से दृष्ट का मतलब हुआ आपके बृहस्पति, शुक्र, जो नैसर्गिक शुभ ग्रह हैं आपके, चंद्रमा और बुध जो कि कंडीशन के अनुसार शुभ होते हैं आपके, तो इनसे अगर कोई ग्रह शुभ है, युक्त युत है, दृष्टि इन ग्रहों की है और लगन में ग्रह स्थित है, तो वो ग्रह बली हो जाता है। उच्च राशि में स्थित हो ये भी तो भी बली होता है, स्व राशि में हो तो बली होता है, या मित्र राशि में हो तो बली होता है। तो इस तरीके से अगर ग्रह इस तरीके से बैठा हो, मतलब लगन में स्थित हो और शुभ ग्रहों से दृष्ट युत हो, तो उस केस में दशा के आरंभ में जो फल मिलते हैं वो बहुत अच्छे फल मिलते हैं, सुखी फल, सुख मिलता है, अपार सुख मिलता है उसके अंदर। फिर वो कहते हैं षष्ठा अष्टमय व्यस्थे, यानी कि छठा, षष्ठा यानी छठा भाव, अष्ट यानी आठवां भाव, व्यस्थे यानी व्यय भाव। अगर छह, आठ और बारह में वो स्थित हो ग्रह, यानी वो दशा स्वामी जिसकी दशा को हम लोग स्टडी करने जा रहे हैं, अगर वो छठे, आठवें और बारहवें भाव में स्थित हो, या नीचास्त रिपु भस्ते यानी नीचा, नीचा रस्त, नीचा रस मीन्स कि नीच की राशि में हो, अस्त हो, रिपु भस्तिते, रिपु मीन्स शत्रु, यानी शत्रु राशि में हो, नीच की राशि में हो, अस्त हो, शत्रु राशि में हो, अशुभ तत्फलम चाहुत है ब्रुवे सप्तदशा फलम, ऐसी दशा में, ऐसे ग्रह की दशा में अस्त तो फल में बहुत हानि होती है। ये एक याद रखने वाली बात है कि फल का जो अपार सुख है या शुभ फल की जो प्राप्ति होती है वो जब ही होगी जब ग्रह लगन में स्थित हो, केंद्र त्रिकोण में स्थित हो, लाभ भाव में स्थित हो, शुभ द्रव्य युते हो, तभी शुभ फलों की प्राप्ति होती है। और यदि ग्रह यानी दशा स्वामी जिसकी दशा है अगर वो छह, आठ और बारह भावों में हो और नीच राशि में हो या अस्त हो तो शत्रु राशि में हो तो उसके फल में कमी आ जाती है, उसके शुभ फल नहीं मिलते, अशुभ फल मिलते हैं। तो ये था टोटल दशा के बारे में जो मैंने आपको बताया। इसके साथ साथ मैं सूर्य की दशा के बारे में भी आपको आज पढ़ा देता हूँ। पहले हम सबसे पहले स्टार्ट करेंगे सूर्य की महादशा के फल। नेक्स्ट वीडियो में लेंगे हम सूर्य की महादशा के फल, हमारे और कंटिन्यूशन में चलेंगे क्योंकि सूर्य की महादशा के फल भी काफी बड़े हैं। तो इसमें क्या कहते हैं वो, सूर्य की महादशा के बारे में ऋषि पाराशर ने कहा है कि सूर्य की महादशा कैसी होती है। ये एक प्रश्न होता है हमेशा कि आपके कुंडली में सूर्य की महादशा अगर आई है या सूर्य की दशा आई है तो कैसी दशा आपकी जाएगी, वो कैसे मालूम चलाएं। उसके लिए वो कहते हैं मूल त्रिकोणे स्वक्षेत्रे व परमोच्चगे, यानी सूर्य अगर अपनी मूल त्रिकोण राशि में हो, स्व राशि में हो, स्व क्षेत्र में स्व राशि में हो, या परमोच्चगे या उच्च राशि में हो, परम उच्च राशि में हो, सूर्य अपनी मूल त्रिकोण राशि में हो, स्व क्षेत्रे स्व राशि में हो या उच्च राशि में हो, केंद्र त्रिकोण लाभस्ते, केंद्र में हो, त्रिकोण भावों में हो या लाभ भावों में हो, भाग्य कर्माधिपैर्युते या तथा भाग्य और कर्माधि, कर्माधि मीन्स कर्म का स्वामी, यानी भाग्य का स्वामी और कर्म के स्वामी से युत हो। सूर्य अगर मूल, सूर्य अगर मूल त्रिकोण राशि में हो, स्व क्षेत्र में हो, उच्च राशि में हो, केंद्र त्रिकोण भाव में हो, लाभ भाव में हो, भाग्य भाग, भाग्येश के साथ हो और जो कर्मेश है उसके साथ में हो, सूर्य बला समायुक्ते निज वर्ग बल युर्युते, सूर्य अपने बलों अपने वर्गों में बली हो, यानी जैसे दस वर्ग अगर आप देख रहे हैं या षोडश वर्ग आप देख रहे हैं या षड वर्ग आप देख रहे हैं, जितने वर्ग भी आप देख रहे हैं उन वर्गों में मैक्सिमम में ये शुभ राशि में, स्व राशि में या उच्च राशि में बैठा हो, उसके अंदर भी अगर ये बली हो, तस्मिन दाये महत सौख्यम धन लाभ अधिकम शुभम, ऐसी दशा सूर्य की जो ऐसी दशा होती है वो अपार सुख देने वाली होती है, अपार खुशियां देने वाली होती है। इसके बारे में पाराशर जी ने कहा है कि मूल त्रिकोण स्व क्षेत्रे, यानी कोई सूर्य अगर मूल त्रिकोण राशि में हो, स्व क्षेत्र में हो, उच्च राशि में हो, केंद्र त्रिकोण या लाभ भाव में बैठा हो, भाग्य और कर्माधिपति युद्ध के साथ हो, भाग्य और कर्माधिपति यानी कि कर्म का स्वामी, दसवें भाव का स्वामी और भाग्य भाव का स्वामी के साथ युद्ध हो, सूर्य अपने बलों में निज वर्ग में बली हो, तो ऐसी दशा बहुत अपार सुख देने वाली होती है। ऐसी दशा में क्या होता है, अत्यंत राज सम्मान अश्वानुलकिदकम, अत्यंत राज सम्मानम यानी राज सम्मान मिलता है। अश्वा, अश्वा मीन्स घोड़े हाथी, घोड़े हाथी की प्राप्ति होती है, अपार सुख मिलता है। सुताधिप समायुक्ते, वो कहता है कि यदि पंचमेश के साथ युक्त हो, सुताधिप कौन होता है? सुताधिप मीन्स कि पुत्र भाव का स्वामी, यानी कि संतान भाव का स्वामी। सुताधिप समायुक्ते यानी अगर पंचमेश के साथ युक्त हो तो पुत्र लाभ होता है ऐसी दशा में। धनेश के साथ युक्त हो तो हाथी घोड़े मिलते हैं, लाभ भाव में हो तो हाथी घोड़े मिलते हैं। वाहन धी संबंधे, वाहनाधिप संबंधे यानी अगर वाहन भाव के स्वामी के साथ यानी चौथे चौथे चतुर्थेश के साथ अगर युक्त है तो कई वाहनों की प्राप्ति होती है। राजा की आदर प्राप्त होता है, सेनाधीश बन सकते हैं, सुखी जीवन जीता है, बल और वाहन की प्राप्ति होती है ऐसी दशा में। तो आपको ये समझ में आया होगा। फिर बता देता हूं मैं सूर्य की महादशा के फल। सूर्य अगर, अगर मूल त्रिकोण राशि में हो, स्वयं क्षेत्र में हो या उच्च राशि में हो, केंद्र त्रिकोण या लाभ भाव में बैठा हो और अपने वर्गों में बली हो, तो ऐसी दशा जो होती है वो अत्यंत और अपार सुख देने वाली होती है। ऐसी दशा में अत्यंत राज सम्मान मिलता है, हाथी घोड़े मिलते हैं, राजाओं से सम्मान मिलता है, सेनाधीश बन सकते हो, बल वाहन की प्राप्ति होती है, पुत्र लाभ प्राप्त होता है अगर पुत्र भाव के स्वामी के साथ सूर्य बैठा हुआ है। चतुर्थेश के साथ अगर सूर्य बैठा हुआ है तो ऐसी दशा में, सूर्य की दशा में वाहन की प्राप्ति होती है। तो देखिए, मतलब सूर्य के साथ जो बैठे ग्रह हैं उनका फल भी आपको सूर्य की दशा में मिल जा रहा है। तो ये एक इंपॉर्टेंट है बहुत, जो आपको ध्यान देना है इसके अंदर। और यहाँ तक मैं आपको पढ़ाऊंगा, आगे मैं फिर सूर्य की महादशा के फल आगे हम स्टार्ट रखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आशा करता हूँ आपको पसंद आया हो। पसंद आया हो तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और कोई चीज अगर आपने पूछनी हो तो कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। धन्यवाद, नमस्कार, जय श्री कृष्ण।